री रजिस्ट्रेशन या आरसी रिन्यूअल की पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा ताकि पूरी जानकारी आप अच्छे से समझ सके। किसी भी सर्च इंजन में आप सर्च कर दीजिएगा परिवहन, उसके बाद जो सबसे ऊपर रिजल्ट आ रहा है होम परिवहन सेवा का, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे ऑनलाइन सर्विसेज पे क्लिक करके व्हीकल रिलेटेड सर्विसेज पे क्लिक करें। स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए किस स्टेट में आपका व्हीकल रजिस्टर्ड है। अब यहाँ पे आरटीओ सेलेक्ट कर लीजिएगा किस आरटीओ में व्हीकल रजिस्टर्ड है। अगर आपको आरटीओ नहीं पता तो सिंपली vehicle registration नंबर पे क्लिक करके गाड़ी नंबर या vehicle registration नंबर यहाँ पे डाल के प्रोसीड पे क्लिक कर दीजिएगा। इस तरीके से पेज आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। अब अगर आप अपने व्हीकल की आरसी से मोबाइल नंबर ऐड या लिंक या चेंज या अपडेट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। यहाँ पे भी आप क्लिक कर सकते हो, या दूसरा तरीका यह है कि सर्विसेज पे क्लिक करके एडिशनल सर्विसेज पे क्लिक करके अपडेट मोबाइल नंबर पे क्लिक कर सकते हैं। अब यस पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे vehicle registration नंबर डाल दीजिए। यहाँ पे chassis number, full chassis number डाल दीजिए, फुल इंजन नंबर यहाँ पे डाल दीजिएगा। कब का रजिस्ट्रेशन है, रजिस्ट्रेशन डेट यहाँ पे डाल दीजिए। कब रजिस्ट्रेशन या फिटनेस एक्सपायर हो रही है वो यहाँ पे डाले। ये डिटेल आपको व्हीकल की आरसी में दिख जाएगी या कुछ डिटेल व्हीकल के पॉल्यूशन या इंश्योरेंस में भी आपको मिल जाएगी। ये डिटेल डाल के शो डिटेल्स पे क्लिक कर दीजिएगा। इस तरीके से आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल दीजिएगा। जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो इस मोबाइल पे एक ओटीपी चला जाएगा। वो ओटीपी यहाँ पे डाल के सेव डिटेल्स पे क्लिक करें, यस पे क्लिक करें। इस तरीके से आ जाएगा। Mobile number has been updated successfully. vahan citizen services पे क्लिक कर दीजिए। अब अब ऑनलाइन सर्विसेज पे क्लिक करके व्हीकल रिलेटेड सर्विसेज पे क्लिक करके स्टेट सेलेक्ट कर लीजिएगा किसी स्टेट में व्हीकल रजिस्टर्ड है। उसके बाद इस तरीके से आएगा तो यहाँ पे vehicle registration नंबर वाइज भी आप प्रोसीड कर सकते हो। गाड़ी नंबर या vehicle registration नंबर यहाँ पे डाल के प्रोसीड पे क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पे renewal ऑफ रजिस्ट्रेशन इस पे क्लिक कर दीजिएगा। Vehicle registration नंबर यहाँ पे डाले, चेसिस नंबर की लास्ट की पांच डिजिट यहाँ पे डाल के वेरीफाई डिटेल्स पे क्लिक कर दीजिएगा। तो इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे मोबाइल आपका दिख जाएगा। अब आपको यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल पे जो ओटीपी गया है वो ओटीपी यहाँ पे डाल के सबमिट पे क्लिक करें। इस तरीके से आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। व्हीकल की डिटेल और ऑनर की डिटेल आपके सामने यहाँ पे दिख जाएगी। Renewal registration of vehicle, इस पेज पे नीचे की तरफ आ जाइएगा। इंश्योरेंस डिटेल आपको व्हीकल के यहाँ पे दिख जाएगा। तो हमारा इंश्योरेंस वैलिड है, तो वैलिडिटी बची हुई है तो यहाँ पे आ, आ गया है। अगर आपके इंश्योरेंस की वैलिडिटी एक्सपायर हो गई है तो री इशू करा लीजिएगा या इशू करा लीजिएगा। और अगर पहले से ही वैलिड इंश्योरेंस है लेकिन यहाँ पे डिटेल अपडेट नहीं है तो इंश्योरेंस कंपनी से आप बोल सकते हैं कि सर जो वाहन का पोर्टल है वहाँ पे इंश्योरेंस की डिटेल अपडेट नहीं है, तो जो इंश्योरेंस कंपनी है 24 या 48 आवर के अंदर अपडेट कर देगी इंश्योरेंस की डिटेल्स यहाँ पे।
उसके बाद तो हमारा तो अपडेट है यहाँ पे वैलिडिटी वैलिड इंश्योरेंस है। तो यहाँ पे नीचे की तरफ आओगे तो फीस पैनल आपको दिख जाएगा। यहाँ पे ग्रीन टैक्स का कितना पेमेंट, renewal ऑफ रजिस्ट्रेशन का कितना है, वो सब आप यहाँ पे दिख जाएगा यहाँ पे, और टोटल अमाउंट यहाँ पे आपको दिख जाएगी। अब हमारे यहाँ पे दो, यहाँ पे डायरेक्ट प्रोसीड का आ रहा है। अगर आपके में यहाँ का यहाँ पे उसका आ रहा है, सेव का आ रहा है, तो सेव पे क्लिक करेंगे। जैसे ही सेव पे क्लिक करेंगे तो एप्लीकेशन नंबर जनरेट होके आ जाएगा। उसके बाद ओके पे क्लिक करोगे तो पे का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। तो पे पे आपको क्लिक करना है। तो हमको तो प्रोसीड का ही दिख गया, तो प्रोसीड पे हम क्लिक कर देते हैं। बाद इस तरीके से आ जाएगा। तो यहाँ पे आप एस बी आई ई पे या S B I multi banking select कर लोगे। यहाँ पे ये जो बॉक्सेस पे क्लिक करके कंटिन्यू पे क्लिक कीजिएगा। अगर आप स्टेट बैंक नेट बैंकिंग से पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। अदर बैंक नेट बैंकिंग से पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। स्टेट बैंक से करने के लिए यहाँ पे क्लिक करें। अदर बैंक डेबिट कार्ड से करने के लिए यहाँ पे क्लिक करें। क्रेडिट कार्ड से अगर पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। हम जैसे स्टेट बैंक डेबिट कार्ड से पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। इस तरीके से आ जाता है तो कंफर्म पे क्लिक कर देते हैं। कार्ड नंबर डाल दीजिए, किस मंथ ईयर में कार्ड एक्सपायर हो रहा हो वो यहाँ पे डाले, किन के नाम पे कार्ड, कार्ड उनका नाम यहाँ पे डाले, सीवीवी कोड की तीन डिजिट कार्ड के पीछे आपको दिख जाएगी वो यहाँ पे डाल के, कैप्चर वर्ड यहाँ पे डाल के पे पर क्लिक करें। अब यहाँ पे ओटीपी डाल दीजिए, जो मोबाइल कार्ड से लिंक हो उस पर एक ओटीपी चला गया, वो ओटीपी यहाँ पे डाल के मेक पेमेंट पे क्लिक करें। इस तरीके से आ जाता पेमेंट डन सक्सेसफुली। पेज पे आप 10 सेकंड वेट कर सकते हो या क्लिक here पे क्लिक कर सकते हैं। इस तरीके से पेमेंट रिसिप्ट हमारे सामने ओपन होके आ जाती है। अगर आपके में डॉक्यूमेंट अपलोड का आ रहा है उसका भी हम इस वीडियो के लास्ट में बता देंगे कि किस तरीके से आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं, या आप इस पेज से एग्जिट हो गए थे या पेमेंट आपकी पेंडिंग में चली गई है तो उसका भी हम आपको तरीका बता देंगे। तो यहाँ पे जो आ रहा है पेमेंट रिसिप्ट, इसको सेव करने के लिए, प्रिंट निकालने के लिए, डाउनलोड करने के लिए सिंपली प्रिंट पे आप क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे आ रहा है P print C M V form 25, तो फॉर्म 25 इस पे क्लिक कर लीजिएगा, इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, प्रिंट इसका निकाल लीजिएगा। 4 या 5 पेज आपको प्रिंट निकालने होंगे, इसको भर लीजिएगा और डॉक्यूमेंट्स के साथ आरटीओ आपको जाना होगा। अपॉइंटमेंट आप किस तरीके से बुक कर सकते हो उसका भी हम बता रहे हैं। ये जो फॉर्म 25 है इसको भरने के तरीके की वीडियो ऑलरेडी चैनल पे अपलोड कर रखी है हमने, या यूट्यूब में भी आप सर्च कर सकते हैं how to fill form 25, तो वीडियो आपको ऑलरेडी मिल जाएगी। अपॉइंटमेंट की बात करें तो यहाँ से अपॉइंटमेंट पे क्लिक करके बुक अपॉइंटमेंट पे क्लिक करके एप्लीकेशन नंबर डालिएगा। एप्लीकेशन नंबर आपको पेमेंट रिसिप्ट में आपको दिख जाएगा। अगर नहीं दिख रहा है तो अगर नहीं आपको मिल पा रहा है तो सिंपली स्टेटस पे क्लिक करके नो योर एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक कीजिएगा। इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे vehicle registration नंबर इस पे क्लिक करके vehicle registration नंबर गाड़ी नंबर यहाँ पे डाल दीजिए, कैप्चर वर्ड यहाँ पे डाल के सबमिट पे क्लिक करोगे तो एप्लीकेशन नंबर इजीली आपको यहाँ से मिल जाएगा। तो यहाँ पे बुक अपॉइंटमेंट पे क्लिक करके आप एप्लीकेशन नंबर डाल के प्रोसीड करोगे तो अपॉइंटमेंट यहाँ से बुक कर सकते हो। और अगर अपॉइंटमेंट बुक नहीं हो पा रहा है, उसमें आ रहा है कि in your application you need not to बुक अपॉइंटमेंट या अनेबल टू बुक अपॉइंटमेंट इस तरीके से आ रहा है तो आपको अपॉइंटमेंट बुक करने की जरूरत नहीं है उस केस में। किसी भी डेट में आरटीओ जाकर आप डॉक्यूमेंट वेरीफाई करा सकते हैं। कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने होंगे वो हम आपको बता देते हैं। डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं registration certificate, insurance policy, form 25 की चार या पाँच copy, pollution certificate, payment receipt, age and address proof. इसमें आप PAN card and Aadhaar card लेके जा सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे चेसिस इम्प्रेशन प्रिंट, तो आप एक वाइट ए फोर पेपर लीजिएगा, उसको चेसिस बोर्ड के ऊपर रखिएगा, उसके ऊपर तिरछी पेंसिल चलाइएगा तो ऊपर के ऊपर आ जाएगा। और यहाँ पे मैक्सिमम आरटीओ में बिना हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट आपके व्हीकल का वर्क नहीं होगा, काम नहीं होगा कोई भी। सभी आरटीओ ने हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट वाहन पे मैंडेटरी कर दी है, तभी वाहन पे वाहन का कोई भी काम होगा। अगर आपके वाहन पे हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट नहीं है तो एक बार अपने आरटीओ में बात कर लीजिएगा कि जो व्हीकल री रजिस्ट्रेशन वाला प्रोसेस है क्या वो बिना हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट हो जाएगा। अगर वो बोल देते हैं कि हो जाएगा तब आप जा सकते हैं। अगर वो कहते हैं कि high security registration plate mandatory है तो आपको पहले हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट लगवा लेनी होगी अपने वाहन पे, उसके बाद ही इस प्रोसेस को आप कंप्लीट कीजिएगा। अगर आपका कॉमर्शियल या ट्रांसपोर्ट व्हीकल है तो इन डॉक्यूमेंटों के साथ साथ आप टैक्स क्लियरेंस रिपोर्ट और फिटनेस एंड परमिट सर्टिफिकेट भी लेके जाइएगा और जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है उनको आप लेके जा सकते हैं। अब बात करते हैं कि अगर आपकी पेमेंट पेंडिंग में चली गई है या फिर आप उस पे से एग्जिट हो गए थे तो यहाँ से री वेरीफाई पेमेंट ट्रांजैक्शन पे क्लिक करके एप्लीकेशन नंबर डाल के आप वेरीफाई कर सकते हैं। पेमेंट रिसिप्ट आप यहाँ से निकाल सकते हैं, इस पर क्लिक करके रीप्रिंट रिसिप्ट पे क्लिक करेंगे। इस तरीके से आपके सामने पेज ओपन होके आएगा। तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर वाइज पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे एप्लीकेशन सेलेक्ट कर लीजिएगा, यहाँ पे ऑनलाइन सर्विस पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दीजिए, यहाँ पे चेसिस नंबर की लास्ट की पाँच डिजिट, ये कैप्चर वर्ड यहाँ पे डाल के शो डिटेल्स पे क्लिक करोगे प्रिंट रिसिप्ट का आपको दिया जाएगा, उस पर क्लिक करके पेमेंट रिसिप्ट आप निकाल सकते हैं। और अगर कोई डॉक्यूमेंट आप अपलोड करना चाहते हो वो भी यहाँ से आप कर सकते हो। दूसरा तरीका यह है डॉक्यूमेंट अपलोड करके इस पर क्लिक करके यहाँ पे add add pending slash modify uploaded document पे क्लिक करके इस पे अपलोड पे क्लिक करके डॉक्यूमेंट अपलोड आप कर सकते हैं। मॉडिफाई या चेंज करना चाहते हो तो इस पर क्लिक करके कर सकते हैं। इससे रिलेटेड ऑलरेडी वीडियो भी हमने अपलोड कर रखी है। यहाँ पे आप सर्च करोगे व्हीकल डॉक्स, सिंपली सर्च कर दीजिएगा व्हीकल डॉक्स। जैसे आप ये सर्च करोगे तो यहाँ पे हमने कंप्लीट प्रोसेस बता रखा है किस तरीके से अपलोड या री अपलोड आप कर सकते हो डॉक्यूमेंट। व्हीकल रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए तो सिंपली यहाँ पे डाल दीजिएगा व्हीकल।
तो उससे रिलेटेड काफ़ी वीडियो आपको यहाँ पे दिख जाएगी। तो जो भी हमने आपको डॉक्यूमेंट बताए इन सभी को आप आरटीओ ऑफिस लेके जाइएगा जिस डेट का भी आपका अपॉइंटमेंट है। अगर आपके केस में अपॉइंटमेंट नहीं है तो किसी भी डेट में आरटीओ जाके डॉक्यूमेंट वेरीफाई आप करा सकते हैं। आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम जाओ तो वहाँ पे बात कर लीजिएगा कि सर जो न्यू आरसी है वो आ, यहीं से आरटीओ से ही हमको मिलेगी या बाई स्पीड पोस्ट हमारे एड्रेस पे आएगी, तो वहाँ वो आपको बता देंगे। यदि आप डॉक्यूमेंट वेरीफाई करा देते हो आरटीओ में तो स्टेटस आप देखना चाहते हो कि आपकी व्हीकल आरसी का क्या स्टेटस चल रहा है, तो सिंपली यहाँ पे आप डालिएगा व्हीकल स्टेटस डाल दीजिएगा। तो इससे रिलेटेड काफ़ी वीडियो हमने अपलोड कर रखी है। नीचे की तरफ आप आओगे तो यहाँ पे ये जो वीडियो है इसको देख के कंप्लीट प्रोसेस आप देख सकते हैं कि जो एप्लीकेशन नंबर है उससे किस तरीके से स्टेटस हम देख सकते हैं। तो इसमें हमने कंप्लीट प्रोसेस बता रखा है, तो इसको देख के स्टेटस आप चेक कर सकते हो क्या स्टेटस चल रहा है आपके एप्लीकेशन का। उम्मीद है वीडियो आज की आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आज की आपको पसंद आई तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जुड़ना चाहते हो इसी जानकारी पाने के लिए चैनल से सब्सक्राइब को कर दीजिए और घंटे दबाकर क्लिक कर दीजिएगा। सोशल साइट पर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हो तो अबाउट पे क्लिक करके इस पेज पे नीचे की तरफ आ जाइएगा। सोशल साइट की लिंक हमने डाल रखे हैं, इनके थ्रू आप हमसे ज्वाइन कर सकते हैं। प्लेलिस्ट की बात करें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट कैटेगरी से रिलेटेड वीडियो हमने अपलोड कर रखी है, अगर आप इनको देखना चाहते हो देख सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।